오늘 사단의 권세에서 하나님께로 돌아가게 주제를 가지고 함께
आज आइए हम उन्हें शैतान के अधिकार से परमेश्वर की ओर फिराए शीर्षक उपदेश के साथ परमेश्वर के वचन का अध्ययन करने के लिए समय ले। उन्हें शैतान के अधिकार से परमेश्वर की ओर फिराए।
사단의 권세에서 하나님께로 돌아가게 한다. 무엇으로 말미암아
क्या यह संभव बनाता है? हम आत्मिक दुनिया को अपनी आँखों से नहीं देख सकते।
우리가 눈으로 할 수 없는
इस तरह हमारे पास अपनी आँखों से पुष्टि करने का कोई तरीका नहीं है कि शैतान के अधिकार द्वारा किसे पीड़ित किया जा रहा है।
이러다 보니까 어떤 사람이 사단의 권세에 억압받고 있는지
यही कारण है कि परमेश्वर ने हमें अपनी बहुमूल्य आज्ञाएँ दी है।
이래서 하나님께서 우리에게 주신 것이 바로
आज आइए हम बाइबल के माध्यम से पुष्टि करें कि शैतान के अधिकार से परमेश्वर की ओर फिरने वालों की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता यह थी कि वे परमेश्वर की आज्ञाओं का पूरी लगन से पालन करने वाले थे।
사단의 권세에서 하나님께로 돌아간 사람들의 우리가 다 하나님의 명령을 이제 준행하는 이런 자들이었다는 사실을 성경을 통해서 확인해 보도록 하겠습니다.
आइए हम प्रेरितों की पुस्तक अध्याय 26 आयत 13 पर एक नजर डालें।
사도행전 26장 13절의 말씀
अध्याय 26 आयत 13।
26장 13절의 말씀 보시면 왕이여 내가 정오나 되어 하늘에서 보니 하늘로서 해보다 더 밝은 빛이 내 동행들을 둘러서 있는지.
तो हे राजा, मार्ग में दोपहर के समय मैंने आकाश से सूर्य के तेज से भी बढ़कर एक ज्योति अपने और अपने साथ चलने वालों के चारों ओर चमकती हुई देखी।
이제 사도 바울이 자신이 다메섹 도상에서 하나님의
इस आयत के माध्यम से प्रेरित पौलुस ने वर्णन किया कि कैसे दमिश्क के मार्ग में मसीह के साथ उसने अपनी पहली मुलाकात के दौरान परमेश्वर से ज्योति प्राप्त की।
그리스도를 처음 이제 지금
आयत 14।
13절
जब हम सब भूमि पर गिर पड़े तो मैंने इब्रानी भाषा में मुझसे यह कहते हुए एक शब्द सुना, हे शाऊल, हे शाऊल, तू मुझे क्यों सताता है?
우리가 다 땅에 엎드러지매 내가 소리를 들어 히브리 방언으로 이르되 사울아 사울아 네가 어찌하여 나를 핍박하느냐 발치에 뒷발하라 너에게 어려움이니라.
पैने पर लात मारना तेरे लिए कठिन है।
내가 대답하되 뉘시오니이까 주께서 나는 네가 핍박하는 예수라.
मैंने कहा, हे प्रभु, तू कौन है? प्रभु ने कहा, मैं यीशु हूँ जिसे तू सताता है।
일어나 네 발로 서라.
परंतु तू उठ, अपने पांवों पर खड़ा हो, क्योंकि मैंने तुझे इसलिए दर्शन दिया है कि तुझे उन बातों का भी सेवक और गवाह ठहराऊं जो तूने देखी है, और उनका भी जिनके लिए मैं तुझे दर्शन दूँगा।
내가 네게 나타난 것은 너로 당하는 장차 내 너에게 나타날 그 일에 너를 증인을 세우리니 이스라엘과 이방인들에게서 내가 너를 구원하여 저들에게 보내 그 눈을 뜨게 하여 어두움에서 빛으로요 빛으로 사단의 권세에서 의로요 하나님께로 돌아가게 하고 죄 사함과 나 동행하는 누구든지 주의 말씀을 하리라.
और मैं तुझे तेरे लोगों से और अन्य जातियों से बचाता रहूँगा, जिनके पास मैं अब तुझे इसलिए भेजता हूँ कि तू उनकी आँखें खोले कि वे अंधकार से कहा ज्योति की ओर और शैतान के अधिकार से किसकी ओर, परमेश्वर की ओर फिरे, कि पापों की क्षमा और उन लोगों के साथ जो मुझ पर विश्वास करने से पवित्र किए गए हैं मिरास पाए। दमिश्क के मार्ग पर प्रेरित पौलुस यीशु मसीह से शानदार ज्योति में पहली बार मिला।
다메섹 도상에서 처음 만났던 예수 사도 바울을 부르셔서 바울에게 어떤 사명을 맡겼느냐 하면 사단의 권세에서 하나님께로
जब यीशु ने प्रेरित पौलुस को बुलाया तो उन्होंने उसे किस प्रकार का मिशन सौंपा? बाइबल रिकॉर्ड करती है कि यीशु ने घोषणा की, मैंने तुझे सभी लोगों को शैतान के अधिकार से परमेश्वर की ओर फिराने का मिशन सौंपने के लिए बुलाया है।
유일한 이제 사명을 이렇게 지금 알려주고 계시는 가운데 있습니다. 이 세상 사람들은 하나님을 만나기 전부 다 사단의
परमेश्वर से मिलने से पहले इस संसार में सभी लोग शैतान के अधिकार में थे। प्रथम चर्च के लोगों में से प्रेरित पौलुस ने दयालुता से उन लोगों को परमेश्वर की ओर फिराने की भूमिका निभाई जो शैतान के अधिकार में थे।
그 사단의 권세 있는 자들을 하나님께로 돌아오게 초대교회 사도 바울이 은혜롭게 행했고 때나 받지 못하고 이 일에
उसने समय और असमय हमेशा इस कार्य के लिए खुद को समर्पित किया। भले ही ऐसा लगता है कि सुसमाचार का प्रचार करना केवल सब्त के दिन और फसह के बारे में सिखाना है, लेकिन प्रचार के पीछे एक और गहरा अर्थ है।
복음을 전한다는 것이 뭐 안식일 그 그보다 더
हम वे हैं जो अब पूरी मानव जाति को शैतान के अधिकार से परमेश्वर की ओर फिराने की भूमिका निभा रहे हैं।
인류 사단의 권세에서 하나님에게로 인도하는 우리가 지금 것입니다. 그래서 사도행전 26장 13절에서 지금 18절에 나오는 이 내용에 관해서 잘 살펴보시면서 우리에게
इसलिए प्रेरित अध्याय 26 आयत 13 से 18 में जो लिखा है उसकी ध्यानपूर्वक जांच करके हमें हमेशा अपने आप को याद दिलाना चाहिए और अपने मन में उस आत्मिक भूमिका और मिशन को अंकित करना चाहिए जो हमें सौंपी गई है।
어떤 역할을 마음
हमारा मिशन मानव जाति को अंधकार से ज्योति की ओर और शैतान के अधिकार से परमेश्वर की ओर ले जाना है।
어둠에서 사단의 권세에서 하나님께로 인도하는 이 우리가 사명이구나.
हमें इस मिशन को पूरा करना चाहिए।
그렇게 하기 위해서 우리가 지금 안식일도 가르치고 가르치고 새 이름도 가르치고
इस मिशन को पूरा करने के लिए इस युग में हम सब्त का दिन, फसह, नया नाम और नई यरूशलेम स्वर्गीय माता के बारे में सत्य सिखा रहे हैं।
하늘 어머니에 대한 진리도
यदि हम सुसमाचार प्रचार के महान अर्थ और उद्देश्य को स्पष्ट रूप से समझते हैं तो क्या हमें परमेश्वर से अधिक आशीषें प्राप्त नहीं होगी?
전도의 어떤 우리가 분명히 하면 하나님께서 더 큰 복을 받지 않겠습니까? 예. 자, 그렇다면 사단의 권세에서 하나님께로 돌이키는 중요한 역할을
शैतान के अधिकार से परमेश्वर की ओर फिरने में सबसे महत्वपूर्ण बात परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करना है।
했습니다. 사단의
जब लोग शैतान के अधिकार में होते हैं तो वे परमेश्वर की आज्ञाओं को नहीं जानते और उनका पालन नहीं करते।
하나님의
हालांकि जब वे शैतान के अधिकार के उत्पीड़न से परमेश्वर के पास लौटते हैं तो वे परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करना शुरू करते हैं।
돌아와서
इसका कारण है, यदि तुम मुझसे प्रेम रखते हो तो तुम्हें क्या करना चाहिए? क्या बाइबल में यह नहीं लिखा कि परमेश्वर ने कहा मेरी आज्ञाओं को मानोगे?
내
यह पूर्ण प्रमाण है जो हमें दिखा रहा है कि वे परमेश्वर के पास कैसे लौट सकते हैं।
그것이 보이는 자, 그 내용을 지금지에 대해서 성경을 통해서 확인해 역사서 30장 6절의 말씀
आज आइए हम बाइबल के माध्यम से पुष्टि करें कि क्या यह सच है। आइए हम दूसरा इतिहास की पुस्तक अध्याय 30 आयत 6 एक साथ पढ़े।
역사 30장 6절의 말씀 보시면 보바 신들이 공격한 백성에게 편지를 받아가지고 왕의 명하여 온 이스라엘과 다니며 전하니 이르시되 이스라엘 자손들아 너희는 아브라함과 이삭과 이스라엘 하나님 여호와께로 돌아오라 하고
दूसरा इतिहास अध्याय 30 आयत 6, इसलिए हरकारे राजा और उसके हाकिमों से चिट्ठियां लेकर राजा की आज्ञा के अनुसार सारे इज़राइल और यहूदा में घूमे और यह कहते गए, हे इज़राइलियों, अब्राहम, इसहाक और इज़राइल के परमेश्वर यहोवा की ओर फिरो।
उस समय इज़राइल का राज्य उत्तर और दक्षिण में विभाजित था।
이 당시 이스라엘 나라는 남북으로 나눠져 그 남유다 나라의 왕이었던 유월절을 깨닫고 이스라엘
जब राजा हिजकिय्याह ने, जो दक्षिण में यहूदा का राजा था, फसह को महसूस किया
그 사마리아
तो उसने उत्तरी इज़राइल और सामरिया में दूत भेजे, सभी लोगों, फसह मनाने के लिए परमेश्वर के पास आओ।
다 보발꾼들을 보내서 유월절 하나님께로
उसने कहा, इज़राइलियों ने परमेश्वर की आज्ञाओं से मुंह मोड़ लिया है, क्योंकि उन्होंने अपने आप को मूर्तों से जोड़ा है।
이스라엘 백성들이 이제까지 섞여 있다 전부 떠나 있었지만 유월절 너희 마음을
परंतु फसह के द्वारा अपने मन को परमेश्वर की ओर फिराओ और परमेश्वर के पास लौटो।
돌이키고 돌아오라.
इज़राइलियों के लिए जो शैतान के अधिकार के उत्पीड़न में पड़ गए थे, परमेश्वर के पास लौटने का एकमात्र तरीका फसह मनाना था।
사단의 하나님 일이었습니다. 유월절은 계명 아니겠습니까?
क्या फसह परमेश्वर की आज्ञा नहीं?
예, 하나님의 계명
उस समय उत्तरी इज़राइल के लिए राजा हिजकिय्याह के संदेश के प्रचार के द्वारा हम इस बात की पुष्टि कर सकते हैं कि हमें परमेश्वर की आज्ञाओं के द्वारा परमेश्वर के पास लौटना चाहिए।
돌아와야 히스기야 이 당시 북이스라엘 이래를 전했던 장면 속에서 확인할 수 있겠고요.
आइए हम मलाकी की पुस्तक अध्याय तीन पर भी एक नजर डालें।
말라기서 3장도 한번
मलाकी अध्याय तीन आयत सात।
말라기 3장 7절의 말씀.
मलाकी अध्याय तीन आयत सात में लिखा है, अपने पुरखाओं के दिनों से तुम लोग मेरी विधियों से हटते आए हो और उनका पालन नहीं करते, इसलिए अब तुम्हें क्या करना चाहिए?
3장 7절의 말씀 보시면 만군의 여호와의 너희의 조의 날로부터 너희가 계명을 떠나 지키지 아니하였다. 그런즉 이제는
तुम मेरी ओर फिरो,
내게로 돌아오라 하고 했습니다. 하나님
ऐसा स्वयं परमेश्वर ने कहा है। तब मैं भी तुम्हारी ओर फिरूंगा, सेनाओं के यहोवा का यही वचन है।
내게로 돌아오라. 그리하면 나도 너희에게 했더니 너희가 우리가 어디로 돌아가리까?
परंतु तुम पूछते हो, हम किस बात में फिरे?
어떻게 돌아갈 수 있습니까?
उन्होंने पूछा, हम कैसे फिर सकते हैं? हमारे लिए परमेश्वर की ओर फिरने का तरीका क्या है?
돌아가는 방법이 무엇입니까?
आयत आठ।
8절에
क्या मनुष्य परमेश्वर को धोखा दे सकता है?
사람이 하나님의 뜻을 속일 수 있겠느냐?
पर देखो, तुम मुझको धोखा देते हो और तो भी पूछते हो, हमने किस बात में तुझे लूटा है?
그러나 너희는 너희가 도적질하고도 말하기를 우리가 못 도적질을
दशमांश और उठाने की भेंटों में तुम पर भारी शाप पड़ा है,
이는 11조와 헌물이라. 너희 것을 하였으므로 너희가 저주를 받았느니라.
क्योंकि तुम मुझे लूटते हो, वरना सारी जाति ऐसा करती है। मलाकी की पुस्तक अध्याय तीन आयत सात में दर्ज वचनों में से जब परमेश्वर ने इज़राइलियों से कहा परमेश्वर की ओर फिरो, तो वह कौन सी आज्ञा थी जो उन्होंने उन्हें दी?
지금 말라기 3장 7절에서 나오는 또 하나님께서 하나님께로 돌아오라고 이렇게 어떤 계명을 내놓고 있습니까? 11조 헌물에 대한 계명을 백성들에게 하시고 가르치고 계셨습니다.
परमेश्वर ने लोगों को दशमांश और भेंटों के बारे में आज्ञा को सिखाया।
역대하 유월절
दूसरा इतिहास अध्याय तीस में फसह के पर्व की आज्ञा के द्वारा और मलाकी अध्याय तीन में दशमांश और भेंट की आज्ञा के द्वारा परमेश्वर हमें सिखाते हैं कि शैतान के अधिकार से परमेश्वर की ओर कैसे फिरना है।
또 말라기 11조 참 사단의 권세에서 하나님께로 돌아가는 일들을 가르치고
इन दो आयतों के माध्यम से क्या हम इस तथ्य की पूरी तरह से पुष्टि नहीं कर सकते कि सारी मानव जाति के लिए परमेश्वर की ओर फिरने का एकमात्र तरीका और रास्ता उनकी आज्ञाओं का पालन करना है?
이 두 보더라도 모든 인류에게 하나님께 유일한 길이라는 사실을 확인할 수 있지 않습니까? 자, 그렇다면 12장
इसके अलावा प्रकाशित वाक्य की पुस्तक अध्याय 12 में जाकर आइए हम देखें कि कैसे परमेश्वर की आज्ञाएँ जिनका आज हम पालन कर रहे हैं, एक महत्वपूर्ण आत्मिक भूमिका निभाती है और कैसे वे संपूर्ण सत्य है।
얼마나 이것이 중요한 영적인 어떤 역할을 하는 것이고 진리인가를 계시록 12장에서 보도록 합시다.
आइए हम प्रकाशित वाक्य अध्याय 12 आयत 17 देखें।
요한계시록 12장 17절의 말씀 보도록 하겠습니다.
अध्याय 12 आयत 17 में यह लिखा है, तब अजगर स्त्री पर क्रोधित हुआ।
12장 17절의 말씀 보시면 용이 여자에게 분노하여 여기서 요하는 용은 여러분께서 잘 아시는 바처럼 9절에 사단이라고 되어 있죠.
जैसा कि आप सभी अच्छी तरह से जानते हैं, आयत 9 के अनुसार क्या यह अजगर इबलीस अर्थात शैतान को संकेत नहीं करता? और उसकी शेष संतान से जो परमेश्वर की आज्ञाओं को मानते और यीशु की गवाही देने पर स्थिर है, लड़ने को गया और वह समुद्र के बालू पर जा खड़ा हुआ।
용이 여자에게 분노하여 돌아가서 즉 사단이 여자에게 분노하여 돌아가서 그 여자의 남은 자손 곧 하나님의 계명을 지키며 예수의 증거를 가진 자들과 더불어 싸우려고 그가 모래 위에 섰더라 하고 했습니다. 사단이 누구를 대적하고 있습니까?
शैतान किसके विरुद्ध है?
여자를 대적하고 있는데 여자의 후손으로서 하나님의 계명을 지키는 더불어서 싸우고
वह स्त्री के विरुद्ध खड़ा है। यह लिखा है, वह स्त्री की शेष संतान से जो परमेश्वर की आज्ञाओं को मानती है, लड़ने को गया और समुद्र के बालू पर जा खड़ा हुआ।
있습니다. 자, 그렇다면 여기서 누가 편에 서 있고 누가 사단의 편에 서 있는지 너무나도 확실히 계시지 않습니까?
तब भाई और बहनों, क्या परमेश्वर हमारे लिए स्पष्ट रूप से परिभाषित नहीं कर रहे कि कौन परमेश्वर की ओर खड़ा है और वे कौन है जो शैतान की ओर खड़े हैं? फिर कौन परमेश्वर की ओर खड़ा है?
누가 하나님 편에 서 있습니까?
स्त्री की शेष संतान वे किसकी आज्ञाओं को मानती है?
즉 어떤 계명을 지키는 자들이 있습니까? 하나님의 계명을 지키는 자들은
इस दृश्य में हम स्पष्ट रूप से समझ सकते हैं कि जो लोग परमेश्वर की आज्ञाओं को मानते हैं वे शैतान की ओर नहीं है, बल्कि वे उसके विरोध में खड़े हैं।
하나님 편에 서 있지 사단을 대적하는 사단의 있는 무리가 우리가 확실하게 이해해 볼 수가 있겠습니다. 다시 하나님 편에 선 자들이 아니고 어떤 자들
दूसरे शब्दों में वे परमेश्वर की ओर खड़े हैं। वे कौन है? ये वे हैं जो परमेश्वर की आज्ञाओं को मानते हैं, स्त्री की शेष संतान।
여인의 남은 자들 결국
आखिरकार पृथ्वी पर वे लोग जो अजगर के विरुद्ध युद्ध लड़ सकते हैं,
세상의 유일한 무리들이 단 후손들로서 무엇 하는 특징을 가지고 있느냐 계명을 조약을 있습니다.
केवल स्त्री की शेष संतान है। इस प्रकार उनकी खास विशेषता यह है कि वे परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करते हैं।
예, 우리는
हम दूसरा इतिहास अध्याय तीस और मलाकी अध्याय तीन के माध्यम से परमेश्वर के लोगों को देख सकते हैं जो परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करते हैं।
계명을 우리가 보고 사도 요한이 마지막에 되어진
और हम अंत के दिनों के बारे में प्रेरित यूहन्ना के प्रकाशन के द्वारा यह भी देख सकते हैं कि जो लोग परमेश्वर की ओर खड़े हैं वे हमेशा परमेश्वर की आज्ञाओं को मानते हैं।
자들은 하나님의 계명,
आज्ञा, व्यवस्था, वाचा, विधि और नियम सभी एक ही है।
법도 다 똑같은 말입니다.
भले ही परमेश्वर अलग अलग शब्दों का उपयोग करते हैं, लेकिन उन सभी का एक ही अर्थ है।
하나님께서 하나님의
प्रेरित यूहन्ना ने बताया कि जो परमेश्वर की आज्ञाओं को मानते हैं वे परमेश्वर की ओर खड़े हैं, वे शैतान के शत्रु हैं।
결국 원수 마귀의 대적이 되는 하나님 편에 선 자들로서 사도 요한은 또 설명해주고 있습니다. 자, 그렇다면 하나님 편에 선 자들은 하나님의 계명을 지키는 이유에 대해서 예수님께서
अब आइए हम इस विषय के बारे में यीशु की शिक्षा देखें कि जो लोग परमेश्वर की ओर खड़े हैं वे क्यों परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करते हैं। आइए हम यूहन्ना अध्याय चौदह आयत पंद्रह देखें।
요한복음 14장 15절의 말씀 보도록 하겠습니다.
अध्याय चौदह आयत पंद्रह में यह लिखा है, यदि तुम मुझसे प्रेम रखते हो तो क्या मानोगे?
14장 15절에 말씀 보시면 너희가 나를 사랑하면 무엇을
तो मेरी आज्ञाओं को मानोगे।
나의 했습니다. 그럼 결국은 사단의 권세에 있을 때에는 하나님을 못했다는 있습니다.
अंत में इसका अर्थ है कि जब हम शैतान के अधिकार में थे, तब हम परमेश्वर से प्रेम नहीं करते थे।
그렇게
जब हम सब परमेश्वर की ओर फिरते हैं तो स्वाभाविक रूप से हम क्या पालन करने लगते हैं?
돌아오니까 저절로
हम परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करने लगते हैं।
하나님의 계명을 지키게 됩니다.
बाइबल हमें हमारी आत्मिक स्थिति के बारे में सिखाती है।
하나님의 계명을 하나님을
जब हम परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करना शुरू करते हैं, जो परमेश्वर की आज्ञाओं को मानते हुए परमेश्वर से प्रेम रखते हैं। आइए यूहन्ना अध्याय चौदह आयत इक्कीस के साथ जारी रखें।
요한복음 14장 21절
जिसके पास मेरी आज्ञाएँ हैं और वह उन्हें मानता है, वह क्या करता है?
나의 계명을 지키고 지키는 자가 어떤 자라고?
वही मुझसे प्रेम रखता है।
나를 사랑하는 그냥
सिर्फ इसलिए कि हम अपने मुंह और होठों से हे प्रभु हे प्रभु कहते हैं, इसका अर्थ यह नहीं है कि हम परमेश्वर से प्रेम करते हैं।
사랑한다는 나의 가지고 지키는 자로다 사랑하는 자는 나를 사랑하는 자는 내 아버지가 사랑할 것이요 나도 그를 사랑하여 그에게 나를 나타내리라 이렇게 했습니다.
यीशु ने कहा, जिसके पास मेरी आज्ञा है और वह उन्हें मानता है, वही मुझसे प्रेम रखता है, और जो मुझसे प्रेम रखता है उससे मेरा पिता प्रेम रखेगा और मैं उससे प्रेम रखूंगा और अपने आप को उस पर प्रकट करूंगा।
이러한
यही इसका कारण और अर्थ है कि परमेश्वर ने सारी मानव जाति को अपनी आज्ञाएं दी।
모든 인류 인생들에게 계명을 주셨습니다. 이 계명이 선과 악을
आज्ञाओं के बिना हम भले और बुरे के बीच अंतर नहीं बता सकते।
하지 못한 이런 입장이 되고 맙니다. 우리가
आइए हम एक बार फिर इस तथ्य की पुष्टि करें कि परमेश्वर ने हमें अपनी आज्ञा इसलिए दी है ताकि हम भले और बुरे के बीच अंतर कर सके।
하나님이 주신 것이 바로 하나님의 주셨다는 사실을 다시 한번 마태복음 7장으로 봅시다.
आइए हम मत्ती की पुस्तक अध्याय सात में जाए।
자, 오늘은 지키고 머리에 아버지와
आज हम सब्त का दिन मनाते हैं, फसह का पर्व मनाते हैं, हम ओढ़ने के नियम का पालन करते हैं और हमने पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा लिया है। ऐसा इसलिए है क्योंकि ये सभी परमेश्वर की आज्ञाएं हैं। आइए मत्ती की पुस्तक अध्याय सात आयत इक्कीस देखें।
마태복음 7장 21절
अध्याय सात आयत इक्कीस, जो मुझसे हे प्रभु हे प्रभु कहता है, उनमें से हर एक स्वर्ग के राज्य में प्रवेश न करेगा, परंतु वही जो मेरे स्वर्गीय पिता की इच्छा पर चलता है।
7장 21절의 말씀 보시면 나도 천국에 다 들어갈 것이 아니요 다만 하늘에 계신 내 아버지의 뜻대로 행하는 자라야 들어가리라. 그날에 많은 사람이 내게 이르되 주여 우리가 주의 이름으로 선지자를 못하고 주의 이름으로 귀신을 쫓아내고 주의 이름으로 많은 아니하였나이까 하리니 그때 내가 친히 밝혀 이르되 내가 너희를 도무지 알지 못하니 불법을 행하는 자들아 내게서 떠나가라 하리라 했습니다.
उस दिन बहुत से लोग मुझसे कहेंगे, हे प्रभु हे प्रभु, क्या हमने तेरे नाम से भविष्यवाणी नहीं की और तेरे नाम से दुष्ट आत्माओं को नहीं निकाला और तेरे नाम से बहुत से आश्चर्य कर्म नहीं किए? तब मैं उनसे खुलकर कह दूंगा, मैंने तुमको कभी नहीं जाना। हे कुकर्म करने वालों, मेरे पास से चले जाओ।
여기서 불법이라고 하는 이 행위는 하나님의
यह शब्द कुकर्म करने वाले का अर्थ परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन न करने का कार्य है। चूंकि परमेश्वर ने हमें परमेश्वर की आज्ञाओं को मानने का निर्देश दिया है, तब यदि कोई परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन नहीं करता तो इसका क्या अर्थ है?
하나님의 지키라고 계명을 율법에서
परमेश्वर के लिए यह व्यवस्था का उल्लंघन है।
안식일을 안식일을 바꿔서
परमेश्वर ने कहा सब्त का दिन मनाओ, लेकिन उन्होंने सब्त के दिन को रविवार की आराधना में बदल दिया।
지키라고 하나님의 부활절은 없애버리고 한다든가
परमेश्वर ने कहा फसह का पर्व मनाओ, लेकिन उन्होंने फसह को नष्ट कर दिया और क्रिसमस की स्थापना की। ये सभी रीतियां व्यवस्था के उल्लंघन का हिस्सा है।
전부 불법을 행하는 자들은 하나님의
उनके साथ क्या होगा जो व्यवस्था का उल्लंघन करते हैं? यीशु ने कहा, मेरे पास से चले जाओ। क्या वह स्वर्ग का राज्य नहीं जहाँ यीशु रहते हैं?
예수님의 천국 천국
यदि हमें स्वर्ग के राज्य से जाने के लिए कहा जाए तो हम कहा जाएँगे?
갈 수밖에 없습니다.
अनंत नर्क के अलावा कोई दूसरा स्थान नहीं है। परमेश्वर ने हमें अपनी आज्ञा क्यों दी?
왜 우리에게 계명을 주셨는가? 아브라함에게 주셨고 노아에게도 계명을 주셨고 또 계명을 주셨고 구약 시대 하나님을 믿었던 이스라엘 백성들에게도 계명을 주셨고
परमेश्वर ने अब्राहम, नूह और इजराइलियों को आज्ञाएँ दी, जो पुराने नियम में परमेश्वर पर विश्वास करते थे। नई वाचा के युग में भी परमेश्वर ने सारी मानव जाति को नई वाचा की आज्ञाएँ दी है, जिनका पालन सभी को करना चाहिए।
전 세계 모든 새 우리 있습니다. 근데 많은 사람들은
लेकिन बहुत से लोगों ने खुद को परमेश्वर की आज्ञाओं से अलग कर दिया है। जब हम कहते हैं कि हम परमेश्वर की आज्ञाओं से अलग हो गए हैं तो इसका अर्थ यह है कि हम शैतान के अधिकार में हैं।
하나님의 계명을 벗어나 있다는
हम शैतान के नियंत्रण और अधिकार से परमेश्वर की ओर कैसे फिर सकते हैं?
사단의 권세에서 하나님께로 돌아가는 어떻게 돌아간다고요? 히스기야 왕이 뭐라고 했습니까?
राजा हिजकिय्याह ने क्या कहा?
유월절 돌아가자.
आइए हम फसह का पर्व मनाएँ और परमेश्वर की ओर फिरे।
또 말라기
परमेश्वर ने मलाकी की पुस्तक अध्याय तीन में क्या कहा?
뭐라고 했습니까?
दशमांश की व्यवस्था के द्वारा परमेश्वर की ओर फिरो।
하나님께로 돌아오라.
ये सभी परमेश्वर की आज्ञाएँ, परमेश्वर के नियम, परमेश्वर की विद्या, परमेश्वर के सिद्धांत और परमेश्वर की व्यवस्था है।
하나님의 계명, 하나님의 규례, 하나님의 지혜, 방법,
इसके द्वारा परमेश्वर अपने लोगों को जिनसे वह प्रेम करते हैं, आशीष और अनुग्रह देते हैं।
이 내용을 통해서 하나님께서 백성들을 은혜 이 약속의 시대인 구약의 역사
पुराने नियम के समय से जो एक छाया के रूप में कार्य करता, आज परमेश्वर द्वारा स्थापित नई वाचा के युग तक और यहाँ तक कि जब तक हम स्वर्ग के अनंत राज्य में प्रवेश नहीं करते, तब तक परमेश्वर अपनी आज्ञाओं पर जोर देते हैं।
하나님께서 세워주신 새 또 영원한 이르기까지 계속해서 강조하고 있습니다. 이 하나님의
परमेश्वर की आज्ञाओं की घोषणा किसने की?
누가 선포하신 겁니까?
उन्हें परमेश्वर ने घोषित किया था।
하나님, 하나님께서 친히 말씀 주시고 하나님께서 친히 가르쳐 주시고 계명을 영혼들을
परमेश्वर ने स्वयं उन्हें अपने मुंह से बोला और स्वयं परमेश्वर ने हमें उन्हें सिखाया। हमें याद रखना चाहिए कि परमेश्वर ने हमारी आत्माओं को शुद्ध करने के लिए आज्ञाओं को एक मार्गदर्शक और आशीष के मार्ग के रूप में बनाया है।
또 복된 길로 삼으셨다는 것을 우리가 생각할 때 하나님의 다윗의 정금보다도
जैसा कि दाऊद ने कहा, परमेश्वर की आज्ञाएँ क्या है? वे शुद्ध सोने से भी ज्यादा मूल्यवान है।
더 귀한 것입니다.
जब दाऊद ने भजन संहिता की पुस्तक के माध्यम से अपने विश्वास को स्वीकार किया तो उसने कहा, चाहे कुछ भी हो, मैं परमेश्वर की आज्ञाओं को कभी नहीं भूलूंगा।
하나님의 계명은 또
मैं परमेश्वर की आज्ञाओं से कभी नहीं हटूंगा।
그런 어떤 을 내용
परमेश्वर ने कहा, दाऊद एक ऐसा व्यक्ति है जो मेरे मन के अनुसार है।
다윗은 내 마음에
परमेश्वर ने महसूस किया, दाऊद का हृदय मेरे हृदय से बहुत अच्छी तरह मेल खाता है।
내 마음에
इस बात को ध्यान में रखते हुए कि परमेश्वर दाऊद को कैसे देखते हैं,
이렇게 생각하시면서 창세기 26장 넘어가 보도록 하겠습니다.
आइए उत्पत्ति की पुस्तक अध्याय 26 पर जाए।
आज हमें वह होना चाहिए जो बहुत से लोगों को यह बताए कि हम स्त्री की शेष संतान है जो परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करती है।
오늘날 우리가 하나님의 계명을 계명이 많은 사람들에게도 사람들에게서 하나님의 돌아오라, 성령과 신부의 품으로 돌아오라고 전하는 것을 우리가 되어야
हमें उन्हें यह भी प्रचार करना चाहिए कि उन्हें शैतान के नियंत्रण और अधिकार से परमेश्वर की बाहों में, अर्थात आत्मा और दुल्हन की बाहों में वापस लौटना चाहिए। आइए हम उत्पत्ति अध्याय 26 आयत 5 देखें।
창세기 26장
अध्याय 26 आयत 5, क्योंकि अब्राहम ने मेरी मानी और उसने क्या किया?
26장 5절의 말씀 보시면 이는 아브라함이 내 말에 순종하고 내 잘 보십시오.
उसने जो मैंने उसे सौंपा था उसको और क्या, और मेरी आज्ञाओं और क्या, विधियों और उसने और किसका पालन किया?
그가 뭐라고 했죠? 내 또요, 내 또요, 내 법도 어떻게 했습니다고요?
व्यवस्था का पालन किया। यदि हम परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करते हैं तो हमें अब्राहम की तरह आशीषें मिलेंगी।
하나님의 계명을 이제 출애굽기 15장 말씀
आइए निर्गमन की पुस्तक अध्याय 15 पर एक नजर डालें।
출애굽기 15장 25절
निर्गमन अध्याय 15 आयत 25 में लिखा है, अध्याय 15 आयत 25, तब मूसा ने यहोवा की दुहाई दी और यहोवा ने उसे एक पौधा बतला दिया, जिसे जब उसने पानी में डाला तब वह पानी मीठा हो गया।
15장 25절의 말씀 보시면 모세가 여호와께 부르짖었더니 여호와께서 그에게 나무를 지시하시니 그가 물에 던지매 물이 그렇게 그들을 위하여 법도와 율례를 그들을 시험하였어요.
वही यहोवा ने उनके लिए एक विधि और नियम बनाया और वही उसने यह कहकर उनकी परीक्षा की, यदि तू अपने परमेश्वर यहोवा का वचन तन मन से सुने और जो उसकी दृष्टि में ठीक है वही करे, और हमें किन बातों पर कान लगाना चाहिए?
가라사대 너희가 너희 하나님 나 여호와의 말을 순종하여 내 보기에 의를 행하며 내 무엇에 귀를 기울인다고요? 내 계명에 귀를 기울이며 내 모든 규례를 지키며 내가 애굽 사람에게 내린 모든 병 중에 하나도 너희에게 내리지 아니하리니 나는 너희를
उसकी आज्ञाओं पर कान लगाए और उसकी सब विधियों को माने, तो जितने रोग मैंने मिस्रियों पर भेजे हैं उनमें से एक भी तुझ पर न भेजूंगा, क्योंकि मैं तुम्हारा चंगा करने वाला यहोवा हूं।
임이니라 하고 했습니다. 여기 보시면 우리가 하나님의 계명을 지키면 복을 안 주실 뜻 아니겠습니까?
यहां यह लिखा है, यदि हम परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करें तो क्या वह हमें आशीष नहीं देंगे? आइए हम निर्गमन की पुस्तक अध्याय 20 आयत 6 पर जाए।
출애굽기 20장 6절의 말씀
अध्याय 20 आयत 6, और जो मुझसे प्रेम रखते और मेरी आज्ञाओं को मानते हैं
20장 6절의 말씀 보시면 나를 사랑하여 내 계명을 지키는 자에게는 천대의 은혜를 했습니다.
उन हजारों पर करुणा किया करता हूं। यह परमेश्वर का वादा है।
하나님께서 약속입니다. 하나님의 하나님의 계명을 천대까지 은혜를 베풀어 주시겠다.
परमेश्वर ने वादा किया था कि जो परमेश्वर से प्रेम करते हैं और उनकी आज्ञाओं का पालन करते हैं उनकी हजार पीढ़ियों को वह प्रेम दिखाएंगे।
오늘 이 성경을 열면서 우리가 하나씩
आज जब हम एक एक करके बाइबल के वचनों का अध्ययन करते हैं तो हम महसूस कर सकते हैं कि हमें यह क्यों नहीं सोचना चाहिए।
왜 우리가 안식일을 지킬까?
आज हम सब्त का दिन क्यों मना रहे हैं?
안식일이 토요일 일요일
क्या फर्क पड़ता है कि सब्त का दिन शनिवार है या रविवार? इसके बजाय हमें सोचना चाहिए परमेश्वर की आज्ञाएं बहुत बहुमूल्य है।
하나님의 계명을 계명이 소중한 것입니다. 계명 우리가 계명을 따라서 11조 계명을 따라서 침례도 받고 따라서 절을
आज्ञाओं के अनुसार हम सब्त का दिन मनाते हैं और दशमांश में भाग लेते हैं। आज्ञाओं के अनुसार हम बपतिस्मा लेते हैं और फसह मनाते हैं। क्या ये सभी शिक्षाएं जिनका हम आज पालन करते हैं, आज्ञाएं, नियम और व्यवस्था नहीं, जिनका पालन करने के लिए परमेश्वर ने हमें आज्ञा दी है?
전부 지켜서 것이 하나님께서 계명이요 율례요 아니겠습니까? 예, 우리 레위기 26장 15절에서 보도록
आइए लेवी व्यवस्था अध्याय 26 आयत 15 में इस विषय से संबंधी परमेश्वर के वचनों को देखें।
अध्याय 26 आयत 15 और मेरी विधियों को निकम्मा जानोगे और तुम्हारी आत्मा मेरे निर्णयों से घृणा करे और तुम मेरी सब आज्ञाओं का पालन न करोगे, वरना मेरी वाचा को तोड़ोगे तो मैं तुमसे यह करूँगा, अर्थात मैं तुमको बेचैन करूँगा और क्षय रोग और ज्वर से पीड़ित करूँगा और इनके कारण तुम्हारी आँखें धुंधली हो जाएँगी और तुम्हारा मन अति उदास होगा और तुम्हारा बीज बोना व्यर्थ होगा, क्योंकि तुम्हारे शत्रु उसकी उपज खा लेंगे।
26장 15절의 말씀 보시면 나의 규례를 멸시하고 너희가 나의 계명을 싫어하고 나의 모든 계명을 준행하지 아니하며 나의 언약을 배반하고 내가 너희에게 행하리니 곧 내가 너희에게 놀라는 재앙을 폐병과 눈이 어두워 생각이 너희의 너희 그것을 먹을 것이니라 하였습니다. 하나님의 지키지 아니하고 행하지 아니하게 되면 우리는 어떤 재앙과 형벌이 있게 될 것이라는 이와 같은 내용을 알려주셨습니다.
परमेश्वर ने हमें यह भी सिखाया कि यदि हम परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन नहीं करते और उसे मानने में असफल होते हैं तो हमें विपत्तियाँ और दंड प्राप्त होंगे।
계속해서 잠언서 2장 1절의 말씀
आइए हम पहला राजाओं अध्याय दो आयत एक के साथ जारी रखें। जब दाऊद के मरने का समय निकट आया, तब उसने अपने पुत्र सुलेमान से कहा, मैं संसार की रीति पर कुछ करने वाला हूँ, इसलिए तू हियाव बांधकर पुरुषार्थ दिखा।
다윗이 살아때에 이르렀더니 그 아들 솔로몬에게 내가 이제 세상의 모든 행함을 하는 길로 가겠으니 너는 대장부가 되고 내 하나님 여호와의 명령을 그 길로 행하여 그 법률과 계명과 규례와 경고와 모세의 법을 기록한 대로
और जो कुछ तेरे परमेश्वर यहोवा ने तुझे सौंपा है, उसकी रक्षा करके उसके मार्गों पर चला करना और उसे क्या करना चाहिए, जैसा मूसा की व्यवस्था में लिखा है, वैसा ही उसकी विधियों तथा आज्ञाओं और नियमों और चेतावनियों का पालन करते रहना। दाऊद ने अपने पुत्र सुलेमान से कहा, जब तक मैं जीवित रहा, मेरे जीवन का सबसे अच्छा निर्णय परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करना था।
다윗이 솔로몬에게 장래의 날까지 살아동안 하나님의
तो सदा उनकी आज्ञाओं का पालन कर, जिससे जो कुछ तू करे और जहाँ कहीं तू जाए, उसमें वह कैसा होगा, उसमें तू सफल होए।
그리하면 내가 무엇을 하든지 어디를 가든지 그것이
इसके द्वारा सफलता हमेशा सुलेमान के साथ थी। उसने समझाया है, जो परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करने और उनके मार्गों पर चलने का प्रयास करते हैं,
하나님의 계명을 그대로 그 길대로 반대로 그 사람에게는 천대가
उन्हें एक हज़ार पीढ़ियों तक परमेश्वर का प्रेम प्राप्त होगा और वे अपने सभी कार्यों में सफल होंगे।
모든 일들이 참으로 형통함이 있게 될 것이라고 이렇게
आइए हम नीति वचन की पुस्तक अध्याय 19 के साथ जारी रखें।
잠언서 19장 16절 열어봅니다.
नीति वचन अध्याय 19 आयत 16 में लिखा है।
잠언서 19장 16절입니다. 19장 16절의 말씀 보시면 계명을 지키는 자는 자기 영혼을 어떻게 한다고
अध्याय 19 आयत 16, जो आज्ञा को मानता वह क्या करता है? वह अपने प्राण की रक्षा करता है। वह ऐसा व्यक्ति है जो अपनी आत्मा की रक्षा करना जानता है।
자기 영혼을 지키는
जब किसी व्यक्ति की आत्मा शैतान के नियंत्रण और अधिकार में होती है तो उसका नरक में जाना निश्चित होता है।
그 영혼이 지옥으로 갈 수밖에 구원되는 계명을 지키고 나니까 사단의 권세를
लेकिन परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करने के बाद वह शैतान के अधिकार से मुक्त हो जाता है और किसके पास लौट आता है?
계명대로
वह अब ऐसी स्थिति में होता है जहाँ से वह परमेश्वर के पास वापस आ सकता है। इसलिए आयत 16 में यह कहता है, जो आज्ञा को मानता वह अपने प्राण की रक्षा करता है, परंतु जो अपने चाल चलन के विषय में निश्चिंत रहता है वह मर जाता है।
그래서 계명을 지키는 자는 자기 영혼을 지키거니와 행실을 생각하지 않은 자는 죽어 계명을 자기 임의대로 행하고
परमेश्वर की आज्ञाओं को मानने के बजाय लोग कुकर्म करते हुए अपनी स्वयं की विधियों का पालन करते हैं। वे सबत के बजाय रविवार की आराधना और फसह के बजाय क्रिसमस मनाते हैं।
지켜보고 대신에
भले ही परमेश्वर ने कहा लोगों को पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो, लेकिन वे यह अपने तरीके के अनुसार करते हैं।
또 아버지 하게
चूँकि वे पवित्र आत्मा का नाम नहीं जानते,
성령 이름이 그냥
इसलिए वे मन माने ढंग से ऐसा ही करते हैं।
비슷하게 이렇게 따라서 하는
लेकिन ऐसा करते हुए परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करना बिल्कुल भी संभव नहीं है।
하나님의 대로 하는 것이라고 볼 수가 없겠습니다.
이처럼 하나님께서는 성경을 본문을 철저하게 대해서 철저하게
इस प्रकार परमेश्वर हमें पूरी बाइबल में परमेश्वर की आज्ञाओं के बारे में अच्छी तरह से शिक्षित करते हैं।
알려주셨습니다.
परमेश्वर हमें ऐसी आज्ञाएँ क्यों देते हैं?
왜 계명을 주셨냐 하면 계명을
ऐसा इसलिए है क्योंकि आज्ञाओं के बिना हमारी आत्माएँ अपने आप स्वर्ग के राज्य का मार्ग कभी नहीं जान पाती।
우리 영혼이 스스로 가는 길을 알 수가 없습니다. 그 계명을 하나씩 지켜가다 보니까 결국 도착하게 천국까지 도착하도록
क्योंकि हम वे हैं जो एक एक करके आज्ञाओं का पालन करते हैं तो आखिरकार हम कहाँ पहुँचेंगे? परमेश्वर ने सभी आज्ञाओं को बनाया ताकि हम स्वर्ग के राज्य तक पहुँचे। हालाँकि संसार के लोगों के लिए सब्त का दिन, जिसे हम आज मना रहे हैं, एक साधारण सप्ताहांत है, लेकिन हमारे लिए यह क्या है?
그러나 우리는 다른 평범한 주말이요 평범한 주일이 보이지만 우리에게는
यह पवित्र सब्त का दिन है जब हम परमेश्वर की आराधना करते हैं। हमारे बीच जो परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करते हैं और संसार के लोगों के बीच जो परमेश्वर की आज्ञाओं को नहीं मानते, यही अंतर है।
그것은 우리와 차이고
परमेश्वर ने हम सभी को शैतान के उत्पीड़न और अधिकार से दूसरों को परमेश्वर की ओर फिराने की भूमिका सौंपी है।
하나님께서 사단의 권세에서 하나님께로 돌아오게 하는 맡겼습니다. 우리가 이웃 사람들에게 기다리면 지키고
यही कारण है कि हम सब्त के दिन के बारे में अपने पड़ोसियों, दोस्तों और यहाँ तक कि अपने सहकर्मियों को भी सिखाते हैं।
가르치는 것, 사단의 권세에서
हम उन लोगों को बचाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं जिन्हें शैतान के अधिकार द्वारा बंदी बनाया गया है और उनकी शैतान के अधिकार से परमेश्वर की बाहों में अगुवाई कर रहे हैं।
그 사단의 권세에서 품으로
हमें इस मिशन को स्पष्ट रूप से समझना चाहिए जिसे हम पूरा कर रहे हैं।
그런 우리가 하고 있는 이 사명에 대한 알고서 또
भले ही हम सत्य की एक शिक्षा का प्रचार करते हैं, चाहे वह सब्त का दिन हो, फसह हो, नया नाम हो या नई यरूशलेम के बारे में सत्य हो, हमें स्पष्ट रूप से समझना चाहिए कि हम किस प्रकार का कार्य कर रहे हैं और सत्य के बारे में साहसपूर्वक गवाही देनी चाहिए।
훌륭한 또 우리가 어떤 일을 지금 하고 있다는 것을 있는 점점
अब अधिक से अधिक आत्माएँ शैतान के अधिकार से परमेश्वर की बाहों में लौट रही है। जो लोग परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करते हैं, उन्हें उनका अनुग्रह प्राप्त होगा।
하나님의 은혜가
हमें परमेश्वर की इस प्रतिज्ञा का प्रचार दुनिया के उन लोगों को करना चाहिए जो अभी तक इसे नहीं जानते हैं। आने वाले सप्ताह के दौरान आइए हम यरूशलेम के पहरेदारों की भूमिका को अनुग्रहपूर्वक पूरा करें और परमेश्वर की आशीषों के साथ अपनी आवाज ऊँची करें।
하나님 파수
आशा करते हुए कि आप सब स्त्री की शेष संतान बनेंगे।
하나님 분명한 분들이 다
मैं इस उपदेश को समाप्त करना चाहूँगा।
이것을.
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।